Hello guys, welcome back to the channel. तो आज है नाइन्थ ऑफ जनवरी और दिन है थर्सडे का। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हम लोग हर रोज़ जो है जितने भी पूरे दिन की न्यूज़ होती है उसका एनालिसिस करते हैं और जानते हैं कि देश दुनिया में क्या चल रहा है। और जो है हमारा जो सोर्स है वो the Hindu को लेके चलते हैं। हम मैं मानता हूँ कि इसमें जो the Hindu में आज तक में मतलब मोस्ट ऑथेंटिक न्यूज़ आती है और सारे फैक्ट्स को डिस्कस किया जाता है, जिसको हम ले सकते हैं ये डिसाइड करने के लेके कि हम जो है मतलब क्या चीज़ ठीक है और क्या चीज़ गलत हो रही है। आगे चलते हैं। ये आपका फ्रंट पेज है। फ्रंट पेज पे जो सबसे पहले ये वाली न्यूज़ है। जैसे कि आप जानते हैं कि यूएस ने जो है iran के कमांडर को मरवा दिया था, तो अब जो है iran ने क्या रिटेलिएशन अपना बदला ले लिया और इराक में जो मिलिट्री जो बेस थे यूएस के उन पर मिसाइल छोड़ दिया। अब एक्चुअली हुआ क्या कि मतलब उन्होंने एक तरह से इग्नोर भी किया इस इस वॉर को और जो एक तरीके से अपना बदला भी ले लिया। उन्होंने क्या किया, जो मेन मेन टारगेट थे लाइक जहाँ पे एग्जैक्टली यूएस के मिलिट्री बेस थे उनको छोड़ के उनके आजू बाजू में लाइक मतलब ऐसा दिखाया कि हम लोगों ने टारगेट को हिट नहीं किया है और उसके आजू बाजू में मिसाइल टारगेट कर दिए हैं। तो इससे क्या हुआ कि जो है यूएस का कोई भी जो है जान माल की हानि नहीं हुई है, वहाँ पे यूएस का कोई भी सोल्जर नहीं मारा गया, क्योंकि अगर यूएस का सोल्जर कोई भी मारा जाता तो ना चाहते हुए भी यूएस को भी इस वॉर में कूदना पड़ता और फिर आने वाली चीज़ जो समय होता वो काफ़ी ख़तरनाक हो, हो सकता था। तो iran ने मतलब एक तरह से बदला भी ले लिया और जो अपना मतलब और जो वर्ल्ड वॉर थ्री को भी छेड़ने से रह गए वो लोग। तो ट्रंप ने भी सॉफ्ट वर्ड यूज़ किए थे। कल उन्होंने अपनी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि हम इस चीज़ को अब ठीक है, उन्होंने जो बदला ले लिया तो ले लिया, हमने कर लिया उन्होंने कर लिया, और जो है आगे हम जो है इस चीज़ को बात करके सुलझा लेंगे। और जो है और उन्होंने बोला था, iran ने इससे पहले कमेंट भी किया था, उन्होंने बोला था कि आ, हम ऐसा बदला लेंगे उन्हें कि वेस्ट एशिया में यूएस का नामो निशान मिटा देंगे। तो बट जो है ट्रंप ने इस बार सॉफ्ट वर्ड्स का यूज़ करते हुए बोल दिया है कि हाँ ठीक है, ये सब तो चलता रहता है, आगे जो है हम इस चीज़ को बात करके निपटा लेंगे। आगे चलते हैं। दूसरा यहाँ पे एक plane crash को लेकर न्यूज़ है। एक्चुअली क्या था कि एक plane crash हो गया था, Ukraine का प्लेन था जो है iran में क्रैश हुआ है ये। तो मोस्टली जिसमें पैसेंजर्स हैं इसमें ईरानियन है और कैनेडियन पैसेंजर्स हैं, तो ये iran में क्रैश हो गया है। तो अब जो है इसकी इन्वेस्टिगेशन चालू है और जो बोला जा रहा है कि शायद हो सकता है कि मतलब एक अनुमान लगाया गया है कि कि इस कि हो सकता है कि कोई टारगेट मतलब इंटेंशनली कोई टारगेट तो नहीं था, कोई अटैक तो नहीं था जिससे ये plane crash हुआ, या फिर जो है कोई आकस्मिक घटना के दौरान हो गया ये। तो इन्वेस्टिगेशन जारी है इस पर। आगे चलते हैं। यहाँ पे जो जे एन यू में वायलेंस हुआ था कुछ दिनों से कुछ दिनों पहले, तो वहाँ पे जो दिल्ली स्टूडेंट्स के दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं वो भी जो है सपोर्ट में आ गए हैं और उन्होंने बोला है कि ये जे एन यू में जो भी वायलेंस हुआ है ये बिल्कुल गलत है और इसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन होने चाहिए, और उन लोगों ने मार्च निकाला इसके अगेंस्ट में। आगे चलते हैं। यहाँ पे एक जो एफ डी आई को लेके एफ डी आई के रूल्स को लेके फेरबदल की गई। जो यूनियन कैबिनेट है हमारा, उन्होंने वेडनेसडे में जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, लाइक जो बाहर से हमारे इंडिया में इन्वेस्टमेंट जितनी भी आती है उनको एफ डी आई बोलते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो जो कोल माइनिंग की जो एफ कोल माइनिंग में एफ डी आई उन्होंने अलाउ कर दिया है। पहले क्या था, कोल माइनिंग में एफ डी आई अलाउ नहीं थी, तो अब जो उन्होंने बोल दिया है कि जो माइंस एंड मिनरल्स एक्ट है नाइनटीन फिफ्टी सेवन और कोल माइंस एक्ट है दो हज़ार पंद्रह, उसमें फेरबदल करके उन्होंने बोल दिया है कि लाइक अब कोई भी सीधे डायरेक्ट डायरेक्ट जो है कोल माइनिंग में इन्वेस्ट कर सकता है और कोई भी पार्टी होती है वो पार्टिसिपेट कर सकती है। जो इनके कोल ब्लॉक्स की नीलामी होती है, लाइक कोल ब्लॉक्स को नीलाम करते हैं और फिर जितने मतलब कुछ समय के लिए नीलामी होती है और उसमें अपना आदमी जो भी पार्टी उसको खरीदती है, लीज पे लेती है, उसमें जो वो कोल माइनिंग कर सकती है। तो उसकी जो नीलामी होगी तो उसमें कोई भी सीधे सीधे पार्टी पार्टिसिपेट कर सकती है उसकी नीलामी में। तो इससे क्या होगा कि उन्होंने अनुमान लगाया कि जो हमारा रैंक है इंडिया की ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में, वो भी वो मतलब ऐसे होप करिए कि वो भी सुधरेगी आगे जाने वाले समय में, और जो कोल माइनिंग की जो स्टेटस है अभी फ़िलहाल वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिससे हम जो है कोल की प्रोडक्शन और ज़्यादा कर पाएंगे। दो हज़ार तेईस चौबीस तक उनका उनका टारगेट है कि वन बिलियन टन तक जो है हम जो है प्रोडक्शन कर लेंगे इसका। आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे फिर से jnu violence को लेके न्यूज़ है। यहाँ पे क्या है, पुलिस जो है एक्सप्लेन नहीं कर पाई है कि जब एक्चुअली क्या था कि jnu violence में जब हुआ था, जब वो गुंडे लोग जो है मारपीट कर रहे थे बच्चों के साथ, वहाँ पर बाहर जो है जे एन यू के बाहर जो पुलिस खड़ी थी, तो फिर जो पुलिस जो है एक्सप्लेन नहीं कर पाई है कि क्यों क्यों वो किसी भी एक भी अटैकर को पकड़ नहीं पाया। उन्होंने बोल दिया सीधे सीधे कि भाई वो लोग तादाद में हमसे ज़्यादा थे, इसलिए हमारा मुद्दा, हमारा मेन जो टारगेट था उस समय ये था कि ये जितना भी हंगामा हो रहा है इसको रोक दिया जाए, ना कि ये टारगेट था कि हम उन्हें पकड़ लें। और वो लोग हमसे तादाद में बहुत ज़्यादा थे और वो लोग भाग गए यहाँ पर। और इस तरह दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने बोला है कि जो है कि जो J N U J N U का कैंपस है उसे जो है बैटल फील्ड ना बनाया जाए, उसको पढ़ाई का एक ज़रिया है तो उसको वही रहने दिया जाए। आगे चलते हैं। यहाँ पे एक दिल्ली को लेके न्यूज़ है। यहाँ पे जैसे आप जानते हैं कि दिल्ली में इलेक्शन आने वाले हैं, तो सारा पॉलिटिकल जो आरोप प्रत्यारोप चल चुका है सारी पार्टीज़ के बीच में, सब अपने अपने पॉलिटिकल एजेंडाज शुरू कर दिए। उन्होंने बोला है यहाँ पे जो है आप और बीजेपी पार्टी को लेके बोला है, जो उनके मिनिस्टर हैं मनोज मनीष सिसोदिया, उन्होंने बोला है कि जो है कि अगर दिल्ली की पब्लिक को उन्होंने बोला है कि अगर जो है आपको काम पे ही वोट करना है तो उनकी जो है एजुकेशन मॉडल रहा है हमारा जो बीजेपी का जो एजुकेशन मॉडल है और हमारा जो आम आदमी पार्टी का एजुकेशन मॉडल है उसको कंपेयर करके देख लीजिए। हमारे जितने हमारे रूल रूल हमारे पीरियड्स में सारे स्कूल जो है बनाए गए हैं और जो बच्चों का जो पढ़ाई में एनरोलमेंट है वो बढ़ा है। और जबकि बीजेपी के राज में क्या होता है कि जो है स्कूल्स वगैरह बंद कर दिए जाते हैं और जो पढ़ाई में बच्चों का एनरोलमेंट होता है वो कम हो जाता है। और यहाँ पे फिर से एक जो है पीसफुल जो है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेके पीसफुल पीसफुल प्रोटेस्ट किया गया है उसके अगेंस्ट में। आगे चलते हैं। यहाँ पे फिर से एक पॉलिटिकल एजेंडा है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बस जो है एक नॉर्मल सा है। इनमें यहाँ पे क्या है कि जो है पंजाब की जो सी एम है अमरिंदर सिंह, उन्होंने बोला है कि जो है कि बीजेपी को इस चीज़ का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। एक्चुअली क्या है कि उनका उनका ये कहना था कि बीजेपी जो है मतलब पब्लिक तो चाह रही है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट ना आए, और जो बीजेपी फिर भी अपनी ज़िद पे अड़ी हुई है कि हम लेके आएंगे लेके आएंगे। उन्होंने बोला है कि एक सरकार का ये जो है ये फ़र्ज़ होता है कि वो अपनी पब्लिक की सुने, जैसा पब्लिक चाहती है वैसा करे, और अगर वो ऐसा नहीं सुन रहे हैं तो जाहिर सी बात है वो जो है मतलब आने वाले समय में सिमट के रह जाएंगे और बिल्कुल भी रूल रूल में नहीं आ पाएंगे।
आगे चलते हैं। यहाँ पे एक जो है हिमाचल में बिल्कुल बर्फ़बारी हो रही है अच्छी खासी, और जो है सारी मतलब सारी रोड बंद कर दी गई हैं वहाँ पे। वहाँ पे बारिश भी हो रही है और स्नोफॉल भी हो रही है। तो इससे क्या हो रहा है कि वहाँ पे जितने भी वाटर पाइप्स हैं वो फ्रीज़ हो गई हैं, इलेक्ट्रिसिटी कम हो गई, खाना ख़त्म हो गया लोगों के पास। तो जितने भी टूरिस्ट थे वहाँ पे वो लोग भी फंस गए हैं वहाँ पे फ़िलहाल। आगे चलते हैं। यहाँ पे जैसा वेडनेसडे को भारत बंद हुआ था, तो यहाँ पे क्या हुआ है, बंगाल में काफ़ी ज़्यादा मतलब जो है वायलेंस क्रिएट हो गया इस बंग इस भारत बंद को लेके। इसमें जो जितने भी प्रोटेस्टर थे उन्होंने जो है मतलब गाड़ियों में आग आग लगा दी और जो है तोड़फोड़ मचाई और पुलिस पर पत्थरबाजी भी करी। तो वहाँ पे जो है काफ़ी मतलब, और फिर जो है पुलिस को जो है अपने सेल्फ डिफेंस में उनको जो है टीयर गैस के गोले छोड़ने पड़े थे यहाँ पे। और इस तरह उड़ीसा में भी यही हुआ है वहाँ पे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट एक महाराष्ट्र को लेकर न्यूज़ है यहाँ पे। इसमें क्या है कि जो है कि महाराष्ट्र स्टेट के जो जितने भी मिनिस्टर्स हैं उन्होंने रिकमेंड किया है कि जैसे दो हज़ार इक्कीस में सेंसस होने वाला है, हर दस साल में होता है ये सेंसस, तो इसमें उन्होंने बोला है कि इसमें एक अलग से कॉलम बनाना चाहिए ओ बी सी नाम से। तो इससे क्या होगा कि हम जितने भी जितने भी स्कीम्स हैं जो ओ बी सी को टारगेट करेंगी वो अच्छे से ओ बी सी के जितने भी लोग हैं उसको जो यूज़ कर पाएंगे, और इससे जो है ओ बी सी की कैटेगरी के जितने भी लोग हैं उनको उनका भला होगा। तो उन्होंने बोला है कि सबसे पहली बार उन्होंने रिकमेंड किया है कि कास्ट बेस्ड सेंसस करने को लेके। देखते हैं आगे क्या होता है अगर इसको इम्प्लीमेंट करते हैं तो। आगे यहाँ पे महाराष्ट्र को लेके एक और न्यूज़ है। यहाँ पे क्या है कि जो जितने भी मिनिस्ट्री है इन्होंने जो है एक जो है एक्सपर्ट्स की कमेटी बिठाई है उन्होंने, जिससे कि जब महाराष्ट्र की सरकार पर जितना भी बर्डन है उसको जो है रिलीव कर पाएँ। तो कुछ जो टॉप फाइनेंशियल सेक्टर्स हैं और जो बैंकिंग सेक्टर्स हैं वहाँ से जो कुछ एक्सपर्ट्स को बुलाएंगे, उनकी कमेटी बिठाएंगे, जिससे जो अपना जितना भी इन पर अब तक का कर्जा है उस चीज़ को हटा सकें। ये आगे चलते हैं। यहाँ पे आंध्र प्रदेश को लेकर बात हुई है। तो इसमें क्या है कि इन्होंने जो है जगन मोहन रेड्डी जी जो हैं उन्होंने लॉन्च की है amma vodi योजना स्कीम करी है। इसमें क्या है कि जितने भी जो है फीमेल्स हैं, जितने भी लाइक जिनके बच्चे हैं, अगर वो अपने बच्चे का एनरोलमेंट कराती हैं किसी भी स्कूल में तो उन्हें पंद्रह हज़ार रुपये जो है दिए जाएंगे एज अ फाइनेंशियल एड, ताकि वो जिससे वो अपने बच्चे की पढ़ाई लिखाई कर सकें। और ये स्कीम लॉन्च करते ही जो है, और इस, इस अनुमान लगाया गया है कि इससे तैंतालीस लाख महिलाओं को जो है इसका फ़ायदा उठेगा, जो तैंतालीस लाख मदर्स हैं उनको फ़ायदा होगा। और इस स्कीम के लॉन्च करते ही जो है स्कूलों में जो है बच्चों की जो है हाज़िरी तीस परसेंट लगभग इंक्रीमेंट हो गया उनका एनरोलमेंट। और यहाँ पे एक I am D को लेकर न्यूज़ है, यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं काफ़ी ज़्यादा मतलब इस साल जो है काफ़ी मौसम में फेरबदल रहा है कि अनएक्सपेक्टेड रेन हो रही है, कभी बहुत गर्मी हो गई, अब जो है फ़िलहाल जितनी ठंड पड़ी तो इतनी ज़्यादा पड़ गई, कई सालों में इतनी कि ठंड कभी नहीं पड़ी है, लाइक ज़ीरो ज़ीरो तक यू पी वगैरह में पहुँच गया, दिल्ली में। और जो है यहाँ पे I am D के बोल रहा है कि जो दो हज़ार उन्नीस है वो सेवेंथ वार्मेस्ट ईयर है उन्नीस सौ एक के बाद से अब तक का, लाइक सातवां सबसे गर्म साल माना गया है यहाँ पे। और जो है इस बार जो है एवरेज जो टेम्परेचर है उससे zero point three six degree centigrade पहुंच गया ऊपर।
और जो इससे पहले जो था, इससे पहले जो माना था सिक्स्थ जो था वो था दो हज़ार अठारह का, जो दो हज़ार अठारह था वो सिक्स्थ वार्मेस्ट ईयर माना गया था। आगे चलते हैं। यहाँ पे मोदी जी की एक मीटिंग करी है। उन्होंने क्या किया है कि जो बड़े बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो सी ई ओज़ हैं बड़ी बड़ी कंपनी के, उन्होंने बुलाया है और उनसे डिस्कशन किया है कि हम जो है कैसे जो है लाइक सेक्टर स्पेसिफिक की जो दुविधा आ रही है, जैसे अब जो हमारा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है वो जो है बिल्कुल डाउनफॉल चल रहा है, तो ऐसे सेक्टर स्पेसिफिक चीज़ों को कैसे टैकल कर सकें जितनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, और जो हमारे मैक्रो इकोनॉमिक इशूज़ हैं उनको कैसे सॉल्व करेंगे और हम कैसे जॉब्स क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस मीटिंग में काफ़ी बड़े बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जैसे मुकेश अंबानी जी, आनंद महिंद्रा, एल एम नाइक, अनिल अग्रवाल, इन लोगों ने भी इस पार्टिसिपेट किया है। आगे चलते हैं। जैसे आप जानते हैं यूएस और iran के बीच में टेंशन चल रहा है, तो उन्होंने इंडिया ने बोला है कि ट्रैवलर्स को जो कि इराक वगैरह जाते हैं या iran में जाते हैं, तो जो है उन्होंने बोला है कि अभी थोड़ा सा अवॉइड करें जैसे ये टेंशन चल रहा है, और इसके बाद जो भी होता है फिर उसका देखेंगे। और जो है हाँ, इंडिया की जितनी भी एयर फ्लाइट्स हैं, जो एयर इंडस्ट्रीज़ हैं, उन्होंने बोल उनको बोल दिया है कि जो थोड़ा इराक और iran वाला जो रूट है इसको थोड़ा अवॉइड करें जब तक ये टेंशन शांत नहीं हो जाती। आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे इसी यूएस iran के ऊपर लेके बातचीत करी गई है। नेवी ने, जो हमारी इंडियन नेवी है, उन्होंने जो अपने जो वॉरशिप डिप्लॉय कर दी गल्फ रीजन में। एक्चुअली क्या था कि क्योंकि वहाँ पर ट्रेड होता है तो हमारे काफ़ी मतलब जो सामान आता जाता है, तो उन्होंने इस चीज़ को मतलब एज अ प्रिकॉशन उन्होंने अपने वॉरशिप जो है लॉन्च कर दिए, डिप्लॉय कर दिए वहाँ पर, ताकि अगर कोई इनकेस इमरजेंसी वाली बात होती है तो वो उसको यूज़ कर सकें और लाइक जो हमारा इंडिया के जो ट्रेड होता है उसको सेफ रख सकें। और जैसे हमने कल डिस्कशन किया था कि जो है कि गवर्नमेंट ने बोल दिया कि कश्मीर में जा सकते हैं, और उन्होंने जो है जो फॉरेन जो एनवॉइस थे उनको भी इनवाइट किया था कि विजिट आके कश्मीर में विजिट करें और देख लें, एसेस कर लें सारी जो क्या क्या कंडीशन है वहाँ पे। तो जो है उन्होंने काफ़ी सारे लोगों को बोला था, यूरोपियन कंट्रीज़ के जो एम्बेसडर्स हैं उनको बोला था, बट उन्होंने क्या किया, रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने बोला है कि हम ऐसे नहीं आएंगे वहाँ पे कश्मीर में एसेस करने सिचुएशन को, जब आप बिल्कुल हर तरीके से फ्रीडम दे देंगे पब्लिक को और हम पब्लिक से मिल सकेंगे तभी हम आएंगे। और उन्होंने अभी फ़िलहाल जो है रिजेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे कांग्रेस की तरफ से बोला गया है कि सबसे पहले इंडियन एमपीज़ को भेजना चाहिए, सबसे पहले उनका राइट है कि श्रीनगर में वो विजिट करें और बात कर सकें। और यहाँ पे ये वाली न्यूज़ है। एक्चुअली हमने कल देखा था कि जो है कि खेलो खेलो गेम्स होने वाले थे, खेलो इंडिया गेम्स होने वाले थे गुवाहाटी में। तो जो है वहाँ पे जो है ऑल आसाम स्टूडेंट यूनियन जो है उसका अपोज करने वाली थी पीएम को, पीएम के सामने। और ये पीएम साहब भी, भी वहाँ हमारे जो नरेंद्र मोदी साहब हैं वो वहाँ जाने वाले थे उसके इनॉग्रेशन में। तो अब उन्होंने जो अपना ये प्लान जो होता है वो कैंसिल कर दिया है। उन्होंने बोला है कि मतलब आ, कि जो है कि जब तक आ, इस चीज़ से बचने के लिए लाइक कोई दुविधा ना हो जाए उनको, तो इस चीज़ से बचने के लिए उन्होंने बोल दिया कि मैं नहीं जाऊँगा वहाँ पर। तो उनका अभी फ़िलहाल का जो ऑफिशियल मीटिंग थी वो सस्पेंड हो गई है।
यहाँ पे फिर से यूएस और iran को लेकर बातचीत करी गई है। पूरा बताया गया है कि जो है iran ने जो भी रिवेंज लिया था वहाँ पे जितने भी टारगेट्स थे उन टारगेट को iran का तो ये कहना है कि हमने टारगेट सेट किए हैं और जो है लाइक अस्सी जो सोल्जर्स थे उनके मारे गए हैं यूएस के, बट जो है अभी इसके कोई पुख्ता सबूत नहीं है हमारे पास, तो ऐसे कह नहीं सकते। लाइक मीडिया ऐसा बोल रही है, कई मीडिया मीडिया हाउसेज में बोला गया है कि अस्सी सोल्जर्स मारे गए हैं, लाइक यूएस ने भी इसे नकार दिया है बिल्कुल। और जो है और जो है बस iran का कहना है, यूएस ने बिल्कुल साफ साफ बोल दिया कि हमारे किसी भी जान माल की हानि नहीं हुई है वहाँ पर। और iran ने बोला था कि जो है कि हम जो है ऐसा बदला लेंगे कि जो है कि वहाँ से वेस्ट एशिया में यूएस की जितनी प्रेजेंस है सब ख़त्म कर देंगे। और जो इनके जो चीफ हैं आयतुल्लाह अली खमानी, उन्होंने बोला है कि ये तो अभी शुरुआत है, इससे ज़्यादा भी रिवेंज लिया जाएगा इनसे। आगे चलते हैं। यहाँ पर उसी जो plane crash है उसको लेकर बातचीत करी गई है। इसमें बोला है तो ये iran में क्रैश हुआ था, तो जो इसका एक ब्लैक बॉक्स होता है, प्लेन में ब्लैक बॉक्स होता है, उसमें सारी रिकॉर्डिंग होती है कि उस टाइम पे क्या हुआ। तो उससे क्या होता है कि ये लोग पता लगा सकते हैं कि मतलब कि जितनी भी दुर्घटना हुई है वो किस वजह से हुई है, उससे ये पता लगाने में सहायता मिलती है। तो जो है iran ने मना कर दिया है कि हम जो है वो बोइंग कंपनी का जो है, बोइंग एक अमेरिकन कंपनी जो एयर एयर फ्लाइट जो है मैन्युफैक्चर करती है, तो उसी का प्लेन था, ये क्रैश हो गया है। तो जाहिर सी बात है कि जो इसका ब्लैक बॉक्स होगा वो बोइंग कंपनी के पास ही जाएगा। तो iran ने मना कर दिया कि हम जो है इसको हम जो अपने पास ही रख, रखेंगे और हम ही जो उसका जो है इन्वेस्टिगेशन करेंगे, और जो हम इसको बोइंग कंपनी को लाइक यूएस को हम इसका ब्लैक बॉक्स नहीं देंगे। और जैसे कि जानते हैं कि आप जो ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी बुश फायर्स हो गए, काफ़ी आग जल गई है, काफ़ी बड़ी तादाद में आग लगी हुई है इस टाइम। तो जो है ऑस्ट्रेलिया ने एक मतलब अजीब सी बात है थोड़ा सा ये कि एक कदम उठाया कि वो जो वहाँ के कैमल्स हैं, ये दस हज़ार कैमल्स को वो लोग मारने वाले हैं। तो स्नाइपर्स उन्होंने तैयार कर लिए और हेलीकॉप्टर में भेज दिए हैं। एक्चुअली क्यों मार रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जब जैसे आ, सबसे जो है सूखा, सबसे ज़्यादा सूखा पड़ने वाला साल रहा है ऑस्ट्रेलिया का इस बार, तो पानी की काफ़ी काफ़ी कमी हो गई है वहाँ पर। और क्या होता है, कैमल्स क्या होते हैं जो पानी ढेर सारा पीते हैं और अपने पेट में स्टोर कर लेते हैं वो आगे फ्यूचर के लिए अपने लिए। तो क्या हो रहा है कि वहाँ की कैमल्स की वजह से पानी की कमी हो रही है और उन्होंने एक्सपेक्ट किया है कि पानी की कमी और भी हो सकती है अगर ये कैमल्स ऐसा ही पानी पीते रहे। तो उनका ये अजीब सा कदम है थोड़ा सा कि दस हज़ार कैमल्स को वो लोग मार देंगे। आगे चलते हैं। यहाँ पे एक फाइनेंस को लेकर न्यूज़ है। एक्चुअली क्या है, जैसे आप जानते हैं कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में काफ़ी स्लो डाउन चला हुआ है, तो मारुति का मारुति का लास्ट दो महीने के जो है नवंबर दिसंबर का जो मैन्युफैक्चरिंग है वो इस बार बढ़ गया है। तो फाइनली कुछ एक अच्छी चीज़ देखने को मिली है। जो मारुति, अच्छा इंडिया का जो लार्जेस्ट कार मेकर है मारुति सुजुकी, उनकी जो है मैन्युफैक्चरिंग इस बार बढ़ गई है और लगातार दूसरे महीने ये बढ़ी हुई आई है। और यहाँ पे इसी लगे हाथ जो है बी एम डब्ल्यू को जो ग्रुप इंडिया का जो बी एम डब्ल्यू ग्रुप है उनकी जो सेल है उसको जो है तेरह परसेंट गिरावट देखी गई है इस बार दो हज़ार उन्नीस में। आगे चलते हैं। यहाँ पे एक ऑयल को लेके न्यूज़ है। जैसे आप जानते हैं यूएस और iran में टेंशन चल रहा है, तो और जो ये जो हम लोग क्या करते हैं, इंडिया जो सारा अपना जो है क्रूड ऑयल जो इंपोर्ट कराता है वो पचासी परसेंट जो है बाहर से इम्पोर्ट कराता है। लाइक हमारी जितनी भी नीड है, मान लीजिए अगर हमारी सौ लीटर की नीड है तो पचासी लीटर बाहर से इंपोर्ट होता है, तो मान लीजिए काफ़ी बड़ा आंकड़ा है ये। और जो हमारा जो सबसे बड़ा पार्टनर था क्रूड ऑयल में वो iran है। तो जो है इससे ये मतलब क्या हुआ कि जब यूएस और iran के बीच में टेंशन क्रिएट हो गई है तो जो है इसके जो तेल के दाम थे वो भी काफ़ी बढ़ गए हैं, सत्तर डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से पहुंच गया। और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये थोड़ा सा और बढ़ जाएगा और इस बार के बजट में भी थोड़ा सा ये फेरबदल कर सकता है और थोड़ी दिक्कतें हमें फेस करने को हो सकती है। तो गाइज़ यही था आज की न्यूज़। तो होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो जो है इसको Like करिएगा, share करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को। Thank you guys.